Hello friends, welcome to amazing kitchen recipes. तो आज मैं पानी पूरी फुल्की का वीडियो लेकर के आई हूँ। ये देखिए कितनी करारी बनती है, आपको आवाज़ से पता चल रहा होगा। तो बिल्कुल मार्केट जैसी बनेंगी, बस कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना होगा। तो चलिए बनाते हैं फुल्की, पानी पूरी या आप जो भी इसे कहते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे फुल्की बनाने के लिए मैं ले रही हूँ हाफ कप सूजी। तो यहाँ पे आपको मोटी वाली सूजी लेनी है, बारीक वाली सूजी नहीं लेनी है। और वन फोर्थ से भी आधा, मतलब टू टेबल स्पून जितना मैं ले रही हूँ आटा। तो ज़रूरी नहीं है कि आप कप से ही इसे मेज़रमेंट करो, आप कटोरी, बोल किसी से भी इसे मेज़रमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ हाफ कप ही वाटर। तो यहाँ पे गर्म पानी लेना है और अच्छे से इस तरीके से मिक्स करेंगे और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है, एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है, क्योंकि कुछ कुछ सूजी और आटे ऐसे होते हैं जो कम पानी एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करते हैं। तो उसके हिसाब से आपको पानी डालना है। आपको एक सॉफ्ट टाइट सा डो तैयार करना है। बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए और टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो सॉफ्ट टाइट होना चाहिए, मतलब सॉफ्ट भी रहना चाहिए और हल्का सा टाइट भी होना चाहिए। तो ये देखिए मेरा इतना पानी बच गया। तो पानी डिपेंड करता है आपके आटे और सूजी में कि वो कितना एब्जॉर्ब करते हैं, उस हिसाब से आपको डालना है। हो सकता है कि आपको पूरा पानी लग जाए और हो सकता है आपको भी आधा लगे या आधे से ज़्यादा लगे। तो इस तरीके से इसे नीट कर लेंगे। और अब मैं इसे ढक करके रखूँगी गीले कपड़े से आधे से एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए। उसके बाद हम इसकी फुल्कियाँ बनाएंगे रोल आउट करके। तो इसे साइड में रख देते हैं। अब मैं एक ग्राइंडिंग जार में ले रही हूँ धनिया पत्ती, इसमें मैं दो हरी मिर्च ले रही हूँ और एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले रही हूँ। और अब मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून पुदीना लीव्स। ये ड्राई पुदीना लीव्स हैं, अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप वही डालें, बट मेरे पास नहीं है तो मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है थोड़ा सा पानी डाल करके, और इसे अब मैं बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो अगर आपके पास फ्रेश पुदीना लीव्स हो तो आप वही डालें, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब मैं इसमें वन लीटर पानी डाल रही हूँ उसी जार में जिसमें अभी मैंने पुदीना और धनिया की पत्ती ग्राइंड की थी डाल करके। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच, दो बड़े चम्मच अमचूर पाउडर। आप इसकी जगह इमली का यूज़ करें। काला नमक डाल रही हूँ एक चम्मच। यहाँ पे मैं पानी पूरी मसाला डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच, और यहाँ पे मैं सादा नमक डाल रही हूँ। तो नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है। तो आप ताज़ा पुदीना और इमली डालें, मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने अमचूर और ड्राई पुदीना लीव्स डाले थे। तो चलिए अब पानी तो बन गया है, तो आटे को अच्छे से कर लेते हैं नीट, थोड़ा सा नीट करेंगे बस, और फिर हम इससे फुल्कियाँ बनाएंगे।
तो बस ये देखिए आटा अच्छे से नीट हो गया। अब छोटे छोटे इसके पीसेस कर लेंगे। जितनी बड़ी आपको फुल्कियाँ बनानी है उस हिसाब से आप पीसेस कर लें। तो बहुत छोटे छोटे पीसेस होते हैं इसके, मैंने थोड़े बड़े ही करे हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कर लें छोटे पीसेस। और इस तरीके से उनको राउंड राउंड कर लेंगे हाथों से। तो ये देखिए सारे पीसेस को मैंने बोल में रख लिया है। एक गीला कपड़ा ऊपर से ढक देंगे ताकि ये ड्राई ना हो। और अब इसको हम रोल आउट करके इसकी फुल्कियाँ, इससे फुल्कियाँ बनाएंगे, सॉरी। तो इस तरीके से लेंगे और इस तरीके से रोल आउट करना है। तो आपको पतला इसको बेलना है, बट बहुत पतला नहीं बेलना है, नहीं तो फुल्की की जगह वो पापड़ी बन जाएगी। तो आपको पतला बेलना है बट बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, अब इसे हम एक कपड़े के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर से हम एक गीला कपड़ा डाल देंगे, मतलब गीले कपड़े से इसे ढक करके इस तरीके से रखेंगे। और बाकी की फुल्कियाँ भी इसी तरीके से बनानी है आपको। तो ये मैंने छोटा सा पेड़ा लिया और इसे हम रोल कर रहे हैं, मतलब बेल रहे हैं। तो ये देखिए ये भी बन करके तैयार हो गई है। तो इसे भी हम कपड़े में रख देंगे ढक करके। तो इसी तरीके से करके मैंने सारी फुल्कियाँ बेल ली हैं, रोल आउट कर ली हैं। तो चलिए अब इन्हें करते हैं फ्राई। तो ये देखिए मैंने ऑयल चढ़ा दिया है। तो अभी मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर ऑयल गर्म ना हो अच्छे से तो क्या होता है। तो ये देखिए मैं दो फुल्कियाँ डाल रही हूँ। तो ऑयल गर्म तो है बट अच्छे से गर्म नहीं है। जैसे आप पूड़ियाँ तलते हो ना, तो जब ऑयल गर्म नहीं होता है तो पूड़ियाँ इस तरीके से वाइट वाइट आती हैं और तेल बहुत एब्जॉर्ब करती हैं। तो आप इन्हें कितना भी वो करोगे ना, ये बहुत अच्छे से नहीं आ, करारी बनेंगी और तेल बहुत एब्जॉर्ब करेंगी। तो आपको अच्छे से ऑयल को गर्म करना है। तो ऑयल अब अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैं फिर से इसमें ये फुल्कियाँ डाल रही हूँ जो हमने बेली थी या पानी पूरी डाल रही हूँ। तो बस अब आपको फ्लेम को कर लेना है मीडियम से हल्का सा हाई में, बिल्कुल हाई फ्लेम में फुल्कियाँ फ्राई नहीं करनी है। और इस तरीके से फ्लिप करते हुए आपको फुल्कियों को फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर थोड़ा अच्छा सा ना हो जाए, जैसे फुल्कियों का रहता है। तो इस तरीके से आपको अलट पलट करके फ्लिप करके इन्हें फ्राई करना है। और इस बात का ध्यान रखना है आपको कि ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। उसके बाद में डालने के बाद में आपको क्या करना है कि फ्लेम को मीडियम से थोड़ा हाई में करना है, तभी आपकी फुल्कियाँ अच्छी बनेंगी, नहीं तो फुल्कियाँ पूड़ी जैसे बनेंगी अगर आप बिल्कुल हाई फ्लेम में डाल करके और हाई फ्लेम में इन्हें फ्राई कर लोगे। तो अगर आप इन टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करोगे तो फुल्कियाँ अच्छी बनेंगी। तो ये देखिए इस तरीके से करके मैंने सारी फुल्कियाँ फ्राई कर ली हैं। मैंने थोड़ा बड़े साइज़ की फुल्कियाँ बनाई हैं, आप इसे थोड़ा सा और छोटे साइज़ की बनाइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फुल्कियाँ कितनी करारी बनी हैं, बिल्कुल क्रिस्पी, बिल्कुल मार्केट जैसी। तो आपकी भी बिल्कुल ऐसी ही बनेंगी, बस आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना है। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से पानी पूरी फुल्की बनाइए और ये बहुत क्रिस्पी बनती हैं। ये देखिए, तो ये जो पानी है इसमें आप आ, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप फ्रेश पुदीना और इमली का पानी डालें, तो इससे पानी बहुत टेस्टी बनता है। तो आप भी इस तरीके से करारी करारी फुल्कियाँ बनाइए, आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और comment. Thank you for watching video.